नमस्कार साथियों स्वागते आपके अपनी यूटूब चैनल RBSCV2HSM में काराले मुखे चिकेसा एवं स्वास्ते अधिकारी जालावाड के द्वारा सत्र 2020-2021 के लिए महिला स्वास्ते करे करता प्रेसिक्षन के लिए कांसलिंग सीडियूर एवं कट ओफ मार्क्स जारी कर इस वीडियो के माध्यम से हम इस संदर्प में विस्तार पूरुक चर्चा इस वीडियो में करेंगे जैसा कि हमें स्क्रीन पर दिखाई देरा है कारले मुखे चिकेसा एवं स्वास्ते अधिकारी जालावाड 21 जनवरी 2021 को यह विकप्ती जारी की गई है सिरिमान अत्रिक्त निदीशक चिकेसा एवं स्वास्ते सेवाए राजस्तान जेपूर के पत्र करमांग दिनांग 22 दिसंबर 2020 के अनुसरण में जीला जालावाड में महिला स्वास्ते कारे करता प्रेसिक्षन हेतु पत्र अभ्यरतियों को सत्र 2020 से 2021 के लिए काउंसलिंग द 27 जनुवरी 2021 को प्रातह नो बजे जीतमल जी की धर्मशाला के पीछे महिला स्वास्ते कारे करता प्रेसिक्षन केंद्र जालावाड स्वास्ते भवन परेसर नया भवन में की जावे की अतह इस काउंसलिंग में निम्न वर्गानुसार योग्यता रखने वाले आविदन करत में समस्त मूल परमान पत्र अंक तालिका एवं चरीतर परमान पत्र एवं उनकी सत्यापित छाया परती सहीत निर्धारीत समय पर उपस्तेत होगें यदि कोई अभ्यारती उक्त दिनांको नियत समय पर काउंसलिंग में अपनी मूल परमान पत्र अत्वा आवशक दस्ताव उपलब्द नहीं कर पाती है तो उसको काउंसलिंग में समलित नहीं किया जाएगा सामाने वर्क की कट ओफ 80.60 अन्य पिछड़ा वर्क के लिए 76.40 अती पिछड़ा वर्क के लिए 74.40 अनुसूचित जन जाती के लिए 72.80 अनुसूचित जाती वर्क के लिए 74.00 काउंसलिंग में कट ओफ निर्धारन के लिए यहाँ पर डियो भी का भी इस्तमाल किया गया है विभागी चतुत्रशेणी महला क्रमचारी का कोई भी आवेदन प्राप्त नहीं हुआ है अन्य स्रिनी की विद्वा एवं तलाक शुदा महला की स्तती में 60.77 विकलांग निशक्त जन एक पेर से 39.23 आर्थिक रूप से कमजोर EWS वर्ग 70.40 अंगनवाडी कारिकरता 57.08 आर्षा सहयोगनी आवेदित समस्त आर्षा सहयोगनी में जो भी आवेदन प्राप्त हुए हैं उन सभी को काउंसलिंग की प्रक्रिया में भाग लेना होगा मिल्यक्टरी पेरामेडिकल प्लीस मृतिक कर्मी की विद्वा का कोई भी आवेदन प्राप्त नहीं हुआ है तो इस प्रकार इस वीडियो के माध्यम से हमने जो तत्ते हैं सबसे पहला तत्ते हैं काउंसलिंग की जो प्रक्रिया होगी 27 जनवरी 2021 को प्रातह 9 बजे से प्रारम होगी इस्थान की संदर्व में यहाँ पर जीत मल जी की धर्मशाला के पीछे महिला स्वास्ते कारे करता प्रेसिक्षन केंद्र जालावार स्वास्ते भवन परीशर नया भवन में की जाय की अथार अभ्यर्तियों को दिये गई एड्रेस पर पहुचना होगा अब्यर्तियों को अपने साथ आविदन पत्र के साथ समस्त मूल प्रमान पत्र अंक तालिका एवं चरीतर प्रमान पत्र उनकी सत्यापी छाया प्रतियां साथ लेकर जानी होगी मूल प्रमान पत्र अत्वा आवशक दस्ताविज उपलद नहीं करने वाली अभ्यरतियां को यहाँ पर काउंसलिंग की जो प्रक्रिया है उसमें समलित नहीं किया जाएगा कुछ महत्पण नोट है उनके संदर में भी हम जानकारी लेंगे काउंसलिंग हेतु बुलावा पत्र अलग से रजिस्टर डाग द्वारा भेज दिया गया है काउंसलिंग हेतु बुलावा पत्र किनी कारणों से नहीं मिलने पर उक्त मेरिट रखने वाली अभ्यरति काउंसलिंग हेतु नियत थी को उपस्तित होए किसी भी तरह का यात्रा भेका भुकता नहीं किया जावेगा यह परवेश का पत्र नहीं है निर्धारित सीटों की संख्या का जो पांच गुना जो अभेरतिया है उनको आमंत्रित किया गया है अता मेरिट के अनुसारी उपलब्द सीटों पर परविश्टिया जा सकेगा अलप आयू अधिक आयू मानेता प्राप्त बोड से बार भी उत्तिन नहीं होने वाली अपून पर पत्र वाले एवं आगनवाडी कारिकरता पर पांच वर्ष पून अनुभव नहीं रखने वाली अभिरतियों के आविदन पत्र निरस्त किये गये हैं निरस्त कियेगे एवं विलंब से प्राप्त आविदन पत्रों की सूची कभी भी इस कारले में देखी जा सकती है आशा प्रेसिक्षण मोडिूल्स छे वह साथ की चतूर्त चरण तक प्रेसिक्षण पांच वर्स कारिरत एवं निर्धारित योगिताधारी आशा सहयोगनियों को ही चैन हेतु पात्र माना जावेगा OBC के अव्यर्तियों का जाती प्रमान पत्र एक वर्स से अधिक अवदिका नहीं होना चाहिए तो अव्यर्तियों को यहाँ पर आवशक दस्तावेजों के साथ में जो कांसलिंग कटोप्स के अंदरकत आते हैं वे 27 जनुवरी 2021 को प्रातह 9 बजे जीतमल जी की धर्मशाला के पीछे महिला स्वास्ते कारेकरता प्रेस्सक्षन के अंदर जहलावार स्वास्ते भवन परीशर नया भवन में उपस्तेत होवे आवशक दस्तावेजों में यहाँ पर दस्वी, बारिवी की अंकतालिका एवं आवेदन पत्र के साथ में आपने जो भी जाती प्रमान पत्र, ओविसी प्रमान पत्र या अन्य कोई डोकुमेंट अगर लगया है तो उस डोकुमेंट की ओरिजनल डोकुमेंट एवं पित छायापरती लेकर आपको उपस्तित होना होगा किसी भी तरह की भ्रह्म की स्तती में इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना प्रशन अवशे रखें ताकि इस चैनल के माध्यम से आपकी हर संभव प्रशन का उत्तर देने का प्रयास किया जा सके महिला स् से 2021 की कांस्लिंग एवं कटोप्स के संदर्प में हमने पूर में भी वीडियो बना रखा है जिसका लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब दख्रा दिया कया है तो आशा करूंगा कि जानकरी आप लोगों के लिए काफी उपयोगी एवं महत्तपुन रहेगी फिर मिलेंगे एक नई अबडेट के साथ तब तक बने रहे और वीए से वी तैजसम के साथ जहिंद जय भारत